यहाँ पे हम बात करेंगे yamaha की तरफ से आने वाली F Z twenty five MotoGP edition के बारे में। काफी शानदार दोस्तों उनचास सीसी में आने वाली बेहतरीन दोस्तों गाड़ी है ये। थर्टी सेवन के एम तक आपको इसमें माइलेज देखने को मिल जाती है। गाड़ी की दोस्तों हम बात करें ग्राफिक्स के बारे में, यहाँ पर आपको monster एनर्जी के साथ आपको मोटो जीपी का ग्राफिक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। आपको कलर कैसी लगी है जरूर से आप comment करें। दोस्तों मीटर कंसोल की हम बात करेंगे, डिजिटल आपको मिल जाते हैं एलईडी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। बेहतरीन गाड़ी यहाँ पर साबित हो जाती है। इसकी नई एक शोरूम कीमत आपको देखने को मिल रही है एक लाख अड़तीस हजार आठ सौ रुपए। आरटीओ के चार्जेस आपको देने पड़ेंगे पंद्रह हजार तीन सौ, इंश्योरेंस के आपको लग जाएंगे आठ हजार नौ सौ। तो इसकी आपको ऑन रोड कीमत यहाँ पर देखने को मिलेगी एक लाख तिरसठ हजार रुपए से लेकर एक लाख सड़सठ हजार रुपए के अंदर ही। अभी यही कीमत चल रही है, आगे कोई बदलाव होगी मैं आपको अपडेट करूंगा, तो आप सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। इस गाड़ी को downpayment की हम बात करेंगे, कम से कम अगर आप करते हैं चालीस हजार तीन सौ रुपए तक की downpayment, तब आपको loan अमाउंट लेना पड़ेगा एक लाख बाईस हजार रुपए का। ग्यारह परसेंट अगर रहेगी finance कंपनी के रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो दो साल के लिए हर महीने की emi आपकी बनेगी छह हजार दो सौ रुपए। ढाई साल की हम बात करेंगे पाँच हजार दो सौ रुपए। तीन साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी चार हजार पाँच सौ रुपए की। अगर आप अपनी emi को और भी कम करना चाहते हैं तो आपको downpayment अमाउंट को बढ़ाना पड़ेगा, तो आप करते हैं लगभग से पैंसठ हजार रुपए तक की downpayment, तब आपको loan अमाउंट यहाँ पर लेना पड़ेगा संतानवे हजार चार सौ रुपए का। ग्यारह परसेंट के हिसाब से दो साल के लिए हर महीने की emi आपकी बन रही है चार हजार नौ सौ रुपए की। ढाई साल की हम बात करेंगे हर महीने आपको देने पड़ेंगे चार हजार एक सौ रुपए। तीन साल की हम बात करेंगे मंथली किस्त आपकी बनेगी छत्तीस सौ रुपए की। यहाँ पर आप दोनों में से कोई भी प्लान ले सकते हैं। बात करेंगे महाराष्ट्र के मुंबई में, वहाँ पर इसकी ऑन रोड कीमत चल रही है एक लाख पैंसठ हजार तीन सौ। वेस्ट बंगाल के हावड़ा की हम बात करेंगे एक लाख पचपन हजार दो सौ। हरियाणा में आपको एक लाख अंठावन हजार रुपए। छत्तीसगढ़ की हम बात करेंगे एक लाख छप्पन हजार। बिहार में एक लाख उनसठ हजार। झारखंड में एक लाख तिरपन हजार छह सौ। राजस्थान की हम बात करेंगे एक लाख चौवन हजार सात सौ। इन सभी ऑन रोड कीमत में आपको दो हजार रुपए से लेकर पच्चीस सौ रुपए तक का आपको अंतर देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर हमने शामिल नहीं किए हैं कोई भी एक्सेसरीज और हेलमेट के चार्ज। अगर आप लेते हैं शोरूम से तो आपको दोस्तों इतने रुपए के बदलाव संभव है, या फिर आप रहते हैं इनके अलावा दूसरे भी राज्य में तो आप इतने रुपए का अप डाउन के हिसाब से अपनी बजट को आप बना सकते हैं। ये थी F Z twenty five MotoGP edition के बारे में कीमत की अपडेट। आगे हम बात करें इसकी दूसरी वेरिएंट के बारे में, जिसमें आपको स्टैंडर्ड में दो कलर देखने को मिलती है। तो आप सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Thanks for watching, stay tune with Pawan.